अलो दोस्तों मैं हूँ जामिन खान आप देखे माँ चैनल जामिन लेक्टीसियन अगर आप एक लेक्टिक रिपैरिंग काम सुरू करना चाहते हैं या कर रहें तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही जानकारी इसमें मिलेगी ये कौन से नंबर्ग बैरिंग कहां पर इस्त टुलू मोटर होता है 1 HP का 0.5 HP का वाटर पंप ये उसमें भी लगती है और माई दूसरी ये एकजास फ्रेंज बड़ा आता है या कूलर लोहे की बाड़ि में आता है उसमें जो मोटर होती है ये उसमें भी 62.02 ही बैरिंग हम इस्तेमाल करते हैं चलते हैं अगली बैरिंग की तरफ ये 62.01 बैरिंग ये माई सीलिंग फैंड के जो नीचे वाली प्लेट होती है देखे आपको इमेड में दिखाई पड़ रहा है ये सीलिंग फैंड का नीचे वाला हिस्सा है इसमें 62.01 बैरिंग लगती है और कुछ पुराने माडलों में 639 भी इसमाल होती है चलते अगली बैरिंग के तरफ हमारी छेजार दो वाली ये फाय फैल चारी धाकता है या 3 ओता है उसमें बैरिंग आगे के हिस्से में पेरिंग 6002 बैरिंग लगती है जैसा कि आपको इमेज में दिखाई पड़ रहा है यह आगे की साइट की बैरिंग है किसी किसी में 2 ब्लेट फैन में भी लगती है लेकिन जाहता है 5 ब्लेट में इस्तुमाल होती है चलते हैं अगली बैरिंग के दब अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे मैं इसी तरह के जानकारी देता रहता हूँ यह हमारी 62 बैरिंग है यह फाराटा फैन 2 ब्लेट यह फाइब ब्लेट को जो होता है उसमें पीछे बैक साइड में लगती है और यह हमारी अगली है 639 यह भी हमारी फाराटा फैन में पीछे के साइड इस्तमाल होती है फाइब ब्लेट में भी पीछे की तरब किसी किसी में लगती है और हमारी अगली बैरिंग 608 यह भी हमारी पाराटा फैन के पीछे साइड इस्तमाल किया थी है और हमारा अगला bearing है हमारी bearing 6000 bearing है जो ज्यादा तर ये two blade farada friend जो आता है ये double पल्ले का उसमें ये दोनों side लगते है आके पीछे दोनों side चलते हम अगली bearing हमारी देखते है कौन से है ये हमारे bus है जो SS20 ये plastic cooler जो आता है उसमें आपको जो image में दिखाई पढ़ रहा है motor ये इसमें लगता है हमारा अगला भी जो है bus है ये bus हमारा जो छोटे cooler आते हैं प्लास्टिक वाले और ये fan जो आता है आपको image में दिखाई पढ़ रहा है इसमें भी 80.07